इस video में हम कक्षा 10 का Prashnavali 8.3 का प्रश्न नंबर 1 और 2 को हल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, प्रश्न नंबर 1 में हमसे क्या कहा गया है, निम्नलिखित का मान निकालिए। और इस प्रश्न में हमें कुल 4 भाग दिए गए हैं। तो इन सभी भागों को हल करने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूला पता होना चाहिए। जो मैंने यहाँ पर ये 6 फॉर्मूला लिखा है ये आपको पता होना चाहिए। अब ये 6 फॉर्मूले आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये जो 3 फॉर्मूले हैं यही याद रखने हैं, क्योंकि जब आपको ये 3 याद हो जाएंगे तो ये अपने आप ही याद हो जाएगा। क्योंकि देखिए ये वाला और ये वाला दोनों फॉर्मूला सेम ही है, बस इस साइन की जगह पर कोस आ गया है और इस कोस की जगह पर साइन आ गया, यानी कि दोनों को बस चेंज कर देना है, ठीक है। इसी तरह से ये और ये दोनों सेम है, बस टेन की जगह कोट है और कोट की जगह पर टेन है, यानी कि इसमें भी दोनों की जगहों को चेंज करना है। ऐसे ये वाला भी सेम है, ठीक है। तो आपको बस ये 3 फॉर्मूले ही याद रखने हैं, ये 3 आपको अपने आप ही याद हो जाएगा। तो अब देखिए हम सबसे पहले पहले भाग को करते हैं। तो पहले भाग में हमें दिया है साइन 18 डिग्री बटे में कोस 72 डिग्री, ठीक है। अब देखिए इसका मान हम कैसे निकालेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि दोनों में से, यानी कि ऊपर और नीचे जो है दोनों में से किसी एक को हम चेंज करेंगे। तो हम यहाँ पर ऊपर वाले को चेंज कर लेते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम कि जो ये साइन है इसको तो एज it is लिखेंगे। अब ये जो 18 डिग्री है इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम 90 डिग्री माइनस में 72 डिग्री लिख सकते हैं, क्योंकि जब हम 90 में से 72 घटाएंगे तो 18 ही बचेगा, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। और नीचे वाले को कुछ नहीं करना, इसको आपको एज it is लिख देना है, यानी कि ऊपर और नीचे दोनों में से किसी एक को आपको चेंज करना है, ठीक है। तो हमने ऊपर वाले को चेंज कर दिया और नीचे वाले को एज it is लिख दिया। अब देखिए इसको आगे करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखिए ये साइन 90 माइनस बहत्तर है, तो यहाँ पर ये देखिए इसमें हमारा ये वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा, साइन 90 माइनस ए, ए की जगह पर देखिए यहाँ 72 है, तो साइन 90 माइनस ए किस में चेंज हो जाता है, कोस ए में, ठीक है। तो इसीलिए इसकी जगह पर हम क्या लिखेंगे, कोस ए है, ए का मान कितना है हमारा 72 डिग्री, तो इसीलिए ए की जगह पर 72 डिग्री आएगा, बटे में इसको हम एज it is उतार देंगे। अब देखिए ऊपर भी कोस 72 नीचे भी कोस 72, तो ये दोनों कट जाएंगे तो क्या बचेगा 1। तो यही 1 हमारा आंसर हो गया। ठीक है, तो ये हो गया पहले भाग का सॉल्यूशन। अब यहाँ पर दूसरे भाग को करते हैं। तो दूसरे भाग में हमें दिया गया है टेन छब्बीस डिग्री बटे में कोट चौंसठ डिग्री। अब देखिए इसको भी हम वैसे ही करेंगे, दोनों में से किसी एक को हम चेंज करेंगे, यानी ऊपर और नीचे में से किसी एक को हमें चेंज करना है, तो हम ऊपर वाले को कर लेंगे। ये टेन छब्बीस डिग्री को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम नब्बे माइनस चौंसठ लिख सकते हैं और नीचे वाले को हम एज इट इज़ उतार देंगे। आप चाहे तो नीचे वाले को भी चेंज करके कर सकते हैं, बस आपको ऊपर वाले को एज इट इज़ यहाँ पर लिख देना है और नीचे वाले को चेंज करना है। ठीक है, तो ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर ये टेन नब्बे माइनस चौंसठ है, यानी कि इसमें ये वाला अप्लाई हो जाएगा हमारा फॉर्मूला टेन नब्बे माइनस ए, ए की जगह पर यहाँ चौंसठ है। ठीक है, तो टेन नब्बे माइनस ए किस में चेंज हो जाता है, कोट ए में, तो इसीलिए हम लिखेंगे कोट ए की जगह पर चौंसठ है बटे में क्या है, कोट चौंसठ। अब देखिए ये दोनों कट जाएंगे तो क्या बचेगा, एक, यानी कि इसमें भी हमारा आंसर एक ही आ रहा है। ठीक है, तो ये हो गया दूसरे भाग का सॉल्यूशन। अब देखिए यहाँ पर हम तीसरे भाग को करते हैं। तो तीसरे भाग में हमें क्या दिया है, इसमें हमें कोस अड़तालीस माइनस साइन बयालीस दिया गया है। तो देखिए इसमें भी हम क्या करेंगे कि इसमें भी हम इस कोस अड़तालीस को चेंज कर देंगे। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, ये कोस अड़तालीस को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम नब्बे माइनस बयालीस लिख सकते हैं। माइनस में इसको तो एज इट इज उतारना पड़ेगा, है ना, क्योंकि किसी एक को हमें चेंज करना होता है। तो अब देखिए यहाँ पर कोस नब्बे माइनस बयालीस है, यानी कि कोस वाला हमारा ये फॉर्मूला है, यानी कोस नब्बे माइनस ए किस में चेंज हो जाता है, साइन ए में। तो इसीलिए हम इसकी जगह क्या लिखेंगे, साइन ए का मान कितना है, बयालीस, तो ये हो गया बयालीस माइनस में ये साइन बयालीस एज इट इज। अब देखिए साइन बयालीस ये प्लस का है और ये साइन बयालीस माइनस का, तो ये दोनों कटेंगे तो क्या बचेगा, जीरो। तो ये जीरो हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया तीसरे भाग का सॉल्यूशन। अब देखिए यहाँ पर हम चौथे भाग को कर लेते हैं। तो चौथे भाग में हमें क्या दिया गया है, इसमें हमें कोसेक इकतीस डिग्री माइनस में सेक उनसठ डिग्री दिया गया है। तो देखिए इसमें भी हम किसी एक को चेंज करेंगे, तो इसमें हम कोसेक इकतीस डिग्री को चेंज कर लेते हैं। तो क्या लिखेंगे हम, ये लिखेंगे हम कोसेक इकतीस को क्या लिख सकते हैं, नब्बे माइनस उनसठ, और इसको एज इट इज उतारेंगे यहाँ पर इस तरह से। अब देखिए इसको आगे करते हैं, कोसेक नब्बे माइनस उनसठ है, यानी कोसेक नब्बे माइनस ए, ये वाला फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो कोसेक नब्बे माइनस ए किसमें चेंज हो जाता है, सेक ए में, तो इसीलिए लिखेंगे हम सेक ए का मान कितना है उनसठ, तो ये हो गया माइनस में ये हमारा सेक उनसठ, तो ये भी हमारा देखिए ये दोनों कट जाएंगे तो क्या बचेगा जीरो, तो ये आ गया हमारा आंसर। ठीक है, तो ये हो गया प्रश्न नंबर एक का सॉल्यूशन। अब चलिए हम प्रश्न नंबर दो को हल करते हैं। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, प्रश्न नंबर दो में हमसे क्या कहा गया है, इसमें हमें कहा गया है कि दिखाइए कि, और इसमें हमें दो भाग दिए गए हैं। तो पहले भाग में हमें ये क्वेश्चन दिया है, यानी कि हमें इसमें ये जो टेन अड़तालीस डिग्री, टेन तेईस डिग्री, टेन बयालीस डिग्री और टेन सड़सठ डिग्री दिया गया है, तो इसको हमें एक के बराबर में सिद्ध करना है। ठीक है, तो देखिए ये हम कैसे करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो इसमें हमारा ये टेन अड़तालीस डिग्री है और इसके अलावा जो ये टेन बयालीस डिग्री है, इन दोनों को हम एक साथ लिख लेंगे, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने पर यानी अड़तालीस और बयालीस को जोड़ने पर हमारा नब्बे डिग्री बन जाएगा। ठीक है, इसी तरह से तेईस और सड़सठ वाले को इन दोनों को एक साथ लिख लेंगे। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं सबसे पहले टेन अड़तालीस डिग्री और फिर ये वाला लिखेंगे टेन बयालीस डिग्री, फिर इसके बाद ये टेन तेईस डिग्री और ये वाला टेन सड़सठ डिग्री, बराबर में क्या है एक। या फिर आप चाहें तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। मैंने ऐसा इसलिए लिख दिया ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो हमारा ये टेन अड़तालीस डिग्री है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम टेन नब्बे माइनस बयालीस लिख सकते हैं, है ना, क्योंकि नब्बे में से बयालीस घटाएंगे तो अड़तालीस आ जाएगा, यानी कि इन दोनों में से हम किसी एक को चेंज कर देंगे। ठीक है, तो हमने इसको चेंज कर दिया, इसको एज इट इज लिख देंगे टेन बयालीस डिग्री। ऐसे ही इन दोनों में से किसी एक को चेंज करेंगे तो हम इसको कर लेते हैं, तो क्या लिखेंगे टेन नब्बे माइनस, देखिए नब्बे में से क्या घटाएंगे तो तेईस आ जाएगा, तो ये हम सड़सठ डिग्री घटाएंगे, तो ये हो गया। अब इस वाले को एज इट इज उतार देंगे टेन सड़सठ डिग्री, ठीक है, बराबर में एक। अब देखिए यहाँ पर हमारा टेन नब्बे माइनस बयालीस है, यानी कि टेन नब्बे माइनस ये हो जाएगा ए। तो देखिए टेन नब्बे माइनस ए किस में बदल जाता है, कोट ए में, तो इसीलिए इसकी जगह पर क्या लिखेंगे हम, कोट ए का मान है बयालीस और इसको एज इट इज उतार देंगे। ठीक इसी तरह से टेन नब्बे माइनस सड़सठ, तो ये भी कोट ए में बदल जाएगा, यानी कोट ए का मान है इसमें सड़सठ डिग्री और इसको एज इट इज उतार देंगे, ठीक है, बराबर में एक। अब देखिए यहाँ से ध्यान दीजिए, कोट बयालीस डिग्री है तो कोट हमारा किसका उल्टा होता है, कोट हमारा एक बटे टेन का उल्टा होता है, क्योंकि ये मैंने आपको पिछले video में ही समझा दिया था, यानी कि मैंने ये आपको बता दिया पहले ही कि एक बटे में टेन थीटा हमेशा हमारा किसके बराबर होता है, कोट थीटा के, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर हम कोट की जगह पर एक बटे टेन लिखेंगे, तो ये हो गया, और ये बयालीस है तो बयालीस उतार देंगे, फिर ये हमारा टेन बयालीस एज इट इज. इसी तरह से यहाँ पर भी कोट है तो इसको हम क्या लिखेंगे, एक बटे टेन और ये सड़सठ एज इट इज, और इस टेन सड़सठ डिग्री को एज इट इज लिखेंगे बराबर में एक। अब देखिए यहाँ पर हमारा ये टेन बयालीस से ये टेन बयालीस कटेगा और ये टेन सड़सठ से ये टेन सड़सठ कटेगा, क्योंकि इसमें देखिए हमारा यहाँ पर इनके बीच में कोई निशान नहीं है, तो जब कोई निशान नहीं है तो हम क्या मानते हैं, मल्टीप्लाई, यानी कि गुणा का निशान, ठीक है। तो इसीलिए इनके बीच में भी जो कोई निशान नहीं दिख रहा है आपको, तो इसके बीच में भी गुणा का निशान ही है, इसीलिए हमारा ये कटा है। अब क्या बच रहा है, एक, ये एक बराबर में क्या है, एक। अब देखिए इनके बीच कोई निशान नहीं है तो गुणा का ही मानेंगे, तो एक गुणा एक एक ही आएगा बराबर में एक, तो ये हमारा सिद्ध हो गया बराबर, ठीक है। तो ये हो गया पहले भाग का सोल्यूशन। अब चलिए हम दूसरे भाग को करते हैं। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, दूसरे भाग में हमें ये क्वेश्चन दिया है। अब देखिए इसको भी हम वैसे ही करेंगे। सबसे पहले कोस अड़तीस और कोस बावन डिग्री है, तो दोनों में से हम किसी एक को चेंज करेंगे, इसको कर लेते हैं। तो क्या लिखेंगे हम, कोस, ये हम अड़तीस डिग्री को नब्बे माइनस बावन डिग्री लिख सकते हैं, है ना, क्योंकि नब्बे में से बावन घटाएंगे तो यही बचेगा, और इसको हम उतार देंगे एज इट इज. फिर ये माइनस साइन, ये हो जाएगा नब्बे माइनस बावन, यानी कि नब्बे में से बावन घटाएंगे तो ये बचेगा, और इसको उतार देंगे एज इट इज, ठीक है, बराबर में जीरो। अब देखिए यहाँ से कोस नब्बे माइनस बावन है, यानी कोस नब्बे माइनस ए हो जाएगा, तो कोस नब्बे माइनस ए किसमें बदल जाता है, साइन ए में। तो इसीलिए यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, साइन ए का मान है बावन डिग्री, इस कोस बावन डिग्री को एज इट इज लिखेंगे। फिर ये माइनस, यहाँ पर भी देखिए साइन नब्बे माइनस बावन है, यानी साइन नब्बे माइनस ए ये किसमें बदल जाता है, कोस ए में, तो ये हो जाएगा कोस ए का मान है बावन डिग्री। फिर ये साइन बावन एज इट इज आ जाएगा बराबर में जीरो। अब देखिए यहाँ से हमारा ये साइन बावन डिग्री कोस बावन डिग्री, ठीक है, और इधर कोस बावन डिग्री साइन बावन डिग्री, यानी कि इधर भी साइन बावन है, इधर भी साइन बावन है, इधर भी कोस बावन है और इधर भी कोस बावन है, और ये माइनस में भी है, तो इसीलिए ये हमारा पूरा कट जाएगा। बस ये दोनों आगे पीछे है, यहाँ पर साइन बावन पहले है, यहाँ पर बाद में है, तो इसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये हमारे दोनों कट गए क्योंकि यहाँ पर माइनस का साइन था, ठीक है। तो कट के क्या बचेगा, जीरो बचेगा, और बराबर के इधर भी जीरो है, तो ये हमारा दोनों तरफ बराबर आ गया। तो ये हो गया प्रश्न नंबर एक और दो का सॉल्यूशन कंप्लीट। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया है। अगर आपको video अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और पहली बार video को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल वाले पे क्लिक कर लेना, ताकि नेक्स्ट video जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मिलता है फिर अगले video में, धन्यवाद।